हलो फ्रेंट्स स्वागत है आप सभी का ओपन किचिन में आज हम बनाने जा रहे हैं लौकी कबाब करी अगर आप लौकी खाकर बोर हो गए हो तो आप एक बार इसे जरूर ट्राइ करें आपको पसंद आएगी आज हम लौकी कबाब करी पंजाबी स्टाइल में बनाएंगे इ अगर आप खटा कम पसंद करते हैं तो दही कम कर लें दो चम्मच बुने हुए चने जिनको मैंने हलका सा कूट लिया है एक चम्मच अध्रक लैसुन का पेस्ट एक हरी मिश बारी कटी हुई एक चम्मच तेल अब हम लौकी में नमक डालेंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर कटी के स्पाइट से रखेंगे 10 मिरट के लिए जिससे कीुझ लौकी है वो एक्स्ट्रा पानी चोड दें- दस मिनट बाद हम देखेंगे कि हमारी जो लौकी है वो पानी अच्छे से छोड़ चुकी है इसे हम हाथ से दबाते हुए इसका पानी अच्छे से निकाल देंगे मैंने यहाँ पर हाथ से निकाला है आप चाहो तो इसके लिए एक पतला कपड़ा ले सकते हो उससे भी निकाल कि आप लौकी के पानी को एक बार टेस्ट जरूर कर लें क्योंकि कई बार लॉकी कड़बी होती है तो उसका पानी भी कड़बा हो जाता है अब हम लौकी को एक बावल में डालेंगे और उसमें एड करेंगे हरी मिर्श बारिक कटी हुई अधरक लेसन का पेस्ट भुने हुए चने अगर आपके पास भुने हुए चने ना हो तो आप चने की दाल को एक घंटे भिगो कर पीस में डाल सकते हो दही डालकर अच्छे से मिक्स करें उसके बाद हम डालेंगे बन बाइ 4 टीजपून हल्दी बन बाइ 4 टीजपून लालमेश पाउडर और इनको हम अच्छे से मिक्स करेंगे अगर आप प्याज पसंद करते हैं तो कबाप में आप प्याज भी डाल सकते हैं अब हम थोड़ा थोड़ा बेशन इसमें डालेंगे और देख लें कि लौकी में कितना मौशर है आप बेशन को एक बार में न डालें इसको दो से तीन बार में ही डालें अगर आपको जरुरत लगे तो आप इसमें थोड़ा सब बेशन और डालने अब हम लौकी के कबाप को शेलो फ्राई करेंगे इसमें हम एड़ करेंगे आदा छोटी चमबच तेल इससे जो लौकी के कबाप है वो दात अच्छे पकते नहीं है और अच्छे से बन जाते हैं अब हम कबाप को फ्राई होने के लिए पैन में डालेंगे ऐसे ही सारे कबाप तैयार कर लें और उन्हें फ्राई करें कवाब को हमें मीडियम फ्लेम पर ही फ्राई करना है जिससे कि हमने जो इसमें बेसन डाला है और लौकी है वो अंदर से अच्छे से पक जाए कवाब को हम दोनों साइड से पलट पलट कर अच्छे से फ्राई करेंगे कवाब को हमें गोल्डन फ्राई करना है हमारे कवाब तैयार हो चुके हैं इन्हें हम एक प्लेट में निकाल लेंगे आप यह जो कवाब है उन्हें स्नेक्स में भी बना सकते हो बहुत टेस्टी लगते हैं ग्रेवी के लिए यहां पर हमने लिया है एक टमाटर बारीक कटा हुआ एक प्याज पतला लंबा कटा हुआ दो से तीन चमच दही एक हरीमिश बारीक कटी हुई एक इंच अद्रक ती दो चमच गी मैं यहां पर कवाब करी घी में बना रही हूँ आप रिफाइंड ओयल में भी बना सकते हो गी गरम हो चुका है इसमें हम डालेंगे आदा छोटी चमच जीरा अद्रक हरी मिर्च और बारीक कटा हुआ लैसन इसे हम मीडियम फ्लेम पर एक मिर्ट तक यह दो हम डालेंगे हादा छोटी चमच हल्ती पावडर तो एक चमच दनिया पावडर एक चमच लालमिस पावडर मैं यहां पर कश्मीरी लालमिस दाली है आप कोई भी लालमिस यूज कर सकते हो हमारा मसाला भी भून चुका है अब हम इसमें एड़ करेंगे टमाटस मैं और उसका पानी हम ग्रेवी में यूज करेंगे, इसमें आदा कटोरी हम पानी एड़ करेंगे और टमाटर को अच्छे से पकाएंगे, जब तक हमारे टमाटर है वो मसाले में अच्छे से मिक्स ना हो जाए और तेल ना छोड़ने लगे, तब तक हम इसको पकाएंगे, अब हम करी का जो टेस्ट है वो डवल हो जाता है तो आप इसे जरूर एड़ करें अब हम इसे एड़ करेंगे करी में और इसे भी अच्छे से मिक्स करेंगे अब हम मसालों को तब तक पकाएंगे जब तक कि ये कड़ाई में ऑईल न छोड़ें मैंने यहाँ पर प्यास टमाटर को काट कर लिया है अगर आप चाहो तो इनकी एक प्यूरी बना कर भी इसमें डाल सकते हो अब हम इसमें एड करेंगे लौकी का बचा हुआ पानी और थोड़ा सा पानी मैंने यहाँ पर और एड किया है इसको हम पांच मिट तक के लिए अच्छे से बॉइल करेंगे हमें करी को थोड़ा पतला ही रखना है क्यूंकि कबाब डालने के बाद जो हमारी करी है वो गाड़ी हो जाती है पांच मिट के बाद हम इसमें डाल करेंगे हमारे तयार की हुए कबाब और गैस को लो फ्लेम पर करके 5-7 मिट के लिए इसे और पकाएं पांश मट के बाद हम गैस बंद करेंगे और इसे एक प्लेट में डाल कर उपर से हरे धनिये से गार्निशिंग करके सर्फ करें इन्जॉय करें अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें थैंक यू फॉर वाचिंग